हम मानव प्रजनन प्रणाली या रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। आइए अब जानते हैं फर्टिलाइजेशन या निषेचन के बाद क्या होता है और बच्चे का जन्म किस प्रकार होता है। इंसानों में पुरुष का स्पर्म औरत के ओवम या अंडाशय से जा मिलता है। निषेचन के बाद जाइगोट या कहें कि निषेचित अंडाशय यूट्रस की दीवारों के किनारे रोपित हो जाता है और बटना शुरू कर देता है। यूट्रस की दीवारें मोटी होने लगती हैं और विकसित हो रहे भ्रूण का पोषण करने के लिए रक्त वहां पहुंचने लगता है। भ्रूण को मां के रक्त से एक खास तंतु की मदद से न्यूट्रिशन मिलता है, जिसे प्लेसेंटा कहते हैं। ये एक डिस्क होती है जो यूट्रस की दीवार में धंसी होती है और गर्भावस्था के करीब बारहवें हफ्ते में बनती है। बच्चे का शरीर प्लेसेंटा की मदद से मां के रक्त से न्यूट्रिशन अवशोषित कर लेता है और उसमें बने वेस्ट को उसी प्लेसेंटा की मदद से दोबारा मां के रक्त में भेज देता है। भ्रूण के इर्द गिर्द एक एमनियन नाम की झिल्ली बन जाती है और वो एक थैली जैसा अंग बना देती है जहां द्रव्य भर जाता है। यानी ये एमनियोटिक सैक यूट्रस के अंदर द्रव्य की एक थैली होती है जहां अजन्मा बच्चा बढ़ता और विकसित होता है। ये एमनियोटिक द्रव्य बच्चे की नमी बनाए रखता है और एक तकिए का काम करके बच्चे को चोटिल होने से बचाता है। इस तरह से भ्रूण मां के अंदर विकसित होता रहता है। तीसरे महीने से वो फीटस या भ्रूण कहलाने लगता है। गर्भावस्था करीब नौ महीने या 280 दिनों तक रहती है। इस समय को जेस्टेशन पीरियड या गर्भावस्था काल कहते हैं। यूट्रस की मांसपेशियों में एक लय में होने वाली सिकुड़न की मदद से बच्चा जन्म लेता है। इसी तरह आप, मैं और हम सब इस दुनिया में आए। अभी के लिए इतना ही। Bye bye.